क्या आपको पाइल्स हो गया है? क्या आपको एनस में बहुत ज़्यादा दर्द होता है? क्या आपका गुदा द्वार बाहर निकल गया है? क्या आपको शौच के समय बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है? हाँ, तो घबराइए नहीं, आज मैं आपको वादी बाबासीर के बारे में सारी जानकारी दूंगा और साथ में इसके सिम्टम्स, Cause और कुछ Homeopathic medicine के बारे में भी बताऊंगा। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिए। तो मैं हूं भानु प्रताप, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel में। तो चलिए जानते हैं सबसे पहले what is piles, क्या होता है वादी बाबासीर। तो पाइल्स एक ऐसी समस्या है जिसमें हमारे रेक्टम पे किसी भी प्रकार का बाहरी बल लगता है तो उसके कारण हमारा रेक्टम फटता नहीं बल्कि बाहर निकल जाता है और उसमें सूजन होता है, बहुत ज़्यादा दर्द होने लग जाता है, चलने फिरने में तकलीफ़ होने लगती है। तो उसी को हम वादी बाबासीर कहते हैं। यह समस्या बहुत ही गंभीर समस्या है। अगर इसका इलाज आप सही समय पर नहीं करवाते हैं तो आगे चलकर बहुत सी बीमारियां उत्पन्न हो सकती है। तो घबराइए नहीं, आज मैं आपको होम्योपैथी की 5 मेडिसिन के बारे में बताऊंगा जो कि बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है और इसका प्रयोग अगर आप 1 से 3 महीना लगातार कर लेते हैं तो वादी बाबासीर की समस्या जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो चलिए जानते हैं हम इसके Cause के बारे में। तो इस डिजीज़ को होने के बहुत से कारण हैं, जैसे कि अगर आप बहुत ज़्यादा ऑयली फूड, नॉनवेज वगैरह का सेवन करते हैं, अगर आप बहुत ज़्यादा अल्कोहल, शराब, तंबाकू, सिगरेट वगैरह का सेवन करते हैं, अगर आपका डाइजेशन सिस्टम बहुत ज़्यादा वीक रहता है, अगर आप बहुत ज़्यादा सेक्सुअल कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, अगर आप बहुत ज़्यादा एलोपैथिक मेडिसिन्स का प्रयोग करते हैं, अगर आप बहुत ज़्यादा कुर्सी पे बैठ के घुड़सवारी करते हैं या एक जगह बैठे रहते हैं, तो इन सभी कारणों से वादी बाबासीर की समस्या उत्पन्न होती है। तो चलिए जानते हैं हम इसके सिम्टम्स के बारे में। तो इस डिजीज को हो जाने के बाद सबसे पहले इंसान को बहुत तेज़ कॉन्स्टिपेशन होता है, जो कि कब्ज बहुत दिनों से बनता रहता है और उसके बाद अचानक रेक्टम पे किसी दिन दबाव पड़ता है और वह रेक्टम फटता नहीं है, बाहर निकल जाता है और बाहर निकलने के बाद अंगूर के गुच्छे जैसे लटक जाते हैं। किसी को एक की संख्या में रहते हैं, किसी को 2-3 की संख्या में रहते हैं। उसमें कभी कभी सूजन आ जाता है और सूजन के चारों तरफ खुजली होता है, खुजली के साथ जलन होने लग जाता है और कभी कभी दर्द इतना होता है कि इंसान सही से बैठ नहीं पाता है। बैठे रहा अगर 10 मिनट तो बहुत ज़्यादा दर्द होने लग गया, चलने लगा तो भी दर्द होने लग गया। मतलब किसी भी कंडीशन में उस इंसान को शांति नहीं मिलती है। तो यही सब सिम्टम्स उभर कर सामने आते हैं। तो घबराइए नहीं, आज मैं होम्योपैथी की 5 मेडिसिन के बारे में बताऊंगा जो कि बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है और इसका प्रयोग अगर आप 1 से 3 महीना कर लेते हैं तो बवासीर की समस्या जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो चलिए जानते हैं हम इसके Treatment के बारे में। तो पहली मेडिसिन का नाम है कास्टिकम 200 नंबर।
इसे 2-2 बूंद 3 बार ऐसे ही जीभ पर लेना है। यह बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है पाइल्स के लिए। अगर आप चलने में आपको तकलीफ़ होता है, दर्द बहुत ज़्यादा होता है, मस्से बाहर निकल गए हैं, तो यह बहुत अच्छा काम करता है। दूसरी मेडिसिन का नाम है कार्बोभेज 200 नंबर। इसे भी 2-2 बूंद 3 बार ऐसे ही जीभ पर लेना है। यह मेडिसिन भी बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। अगर आपके मस्से में सूजन हो गया है, कॉन्स्टिपेशन बहुत ज़्यादा होता है, तो यह दवा बहुत अच्छा काम करता है। तीसरी मेडिसिन का नाम है लैकेसिस 200 नंबर। इसे भी 2-2 बूंद 3 बार ऐसे ही जीभ पर लेना है। यह मेडिसिन भी बहुत ही अच्छा काम करता है। अगर आपके मस्सों में बहुत तेज़ जलन होता है, चलने फिरने में बहुत ही तकलीफ़ होता है, 10 मिनट बैठते हैं तो भी बैठा नहीं जा रहा है, चलते हैं तो भी चला नहीं जा रहा है, तो यह मेडिसिन बहुत अच्छा काम करता है। चौथी मेडिसिन का नाम है एसिड नाइट्रिक 200 नंबर। इसे भी 2-2 बूंद 3 बार ऐसे ही जीभ पर लेना है। यह मेडिसिन भी पाइल्स के लिए बहुत ही अच्छी दवा है। पांचवी मेडिसिन सबसे पावरफुल मेडिसिन जिसका नाम है RPL 78, जिसे कि पाइल्स के नाम से भी जाना जाता है। इसे 20-20 बूंद 3 बार आधा कप पानी में डाल के लें। यह पांचों मेडिसिन बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है वादी बाबासीर की समस्या के लिए। अगर इसका प्रयोग आप 1 से 3 महीना कर लेते हैं तो कैसी भी वादी बाबासीर की समस्या हो जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो एक ज़रूरी नोटिफिकेशन है कि अगर आपको यह मेडिसिन चाहिए तो आप ऊपर दिए गए नंबर पर कॉल करें, मैं आपको यह मेडिसिन डिलीवर करवा दूंगा, वो भी मार्केट से सस्ते रेट में। तो चलिए जानते हैं हम इसके डाइट इंस्ट्रक्शन के बारे में कि क्या सावधानियां रखनी चाहिए, क्या सावधानियां नहीं रखनी चाहिए। तो जितना हो सके उतना आप हरी साग सब्जियां, रेशेदार फल वगैरह खाएं, जैसे कि नारियल पानी हो गया, पपीता हो गया, संतरे का जूस हो गया। तो ये सब जितना आप ले सकते हैं, जितना हो सके उतना आप ऑयली फूड, नॉनवेज वगैरह का सेवन ना करें और जितना हो सके उतना आप अल्कोहल, शराब, तंबाकू, सिगरेट वगैरह का सेवन ना करें, जिससे कि आपको लीवर या इंटेस्टाइन का कोई भी समस्या ना उत्पन्न हो पाए। तो आशा करता हूं कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं। और वीडियो से रिलेटेड कोई क्यूरी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तब तक के लिए धन्यवाद।